नमस्कार प्यारे मित्रों, स्वागत है आप सभी प्यारे मित्रों का PRABODH CLASSES के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की कक्षा में हम लोग आरपीएससी का जो आपके ग्रेड फर्स्ट या फिर school_lecturer का स्कूल एजुकेशन, न कि संस्कृत एजुकेशन की बात कर रहा हूँ, स्कूल एजुकेशन, हालांकि सिलेबस तो दोनों का सेम ही है, स्कूल एजुकेशन के paper1st के बारे में चर्चा करेंगे कि इसकी तैयारी हम लोग किस प्रकार से कर सकते हैं, सिलेबस के आधार पे हम किस सब्जेक्ट को कितना वेटेज दे सकते हैं। देखो, ऐसे तो आरपीएससी अपने नए नए जो है चेंजेस के लिए जानी जाती है। अभी फ़िलहाल में इन्होंने जो चेंजेस किया है वो मैं आपको बता देता हूँ। इन्होंने क्या किया है, आपकी जो मनोविज्ञान है, और आपको सभी को पता होगा मनोविज्ञान जो है, इस मनोविज्ञान को पहले आपके पेपर सेकंड में रखा था। किसमें? पेपर सेकंड में रखा था। और इस पेपर सेकंड में रखने के बाद इस बार इन्होंने कर दिया कि आपके paper1st में जो है मनोविज्ञान रहेगी। किसमें रहेगी? फर्स्ट में जो है वो आपके मनोविज्ञान रहेगी। तो इस बार थोड़ा सा, और आपको पता है यहाँ से आते हैं 75 प्रश्न, कितने? 75 या 75 प्रश्न जो है वो आपके यहाँ से पूछे जाते हैं। अब इन 75 प्रश्नों को किस प्रकार से ये डिवाइड कर सकती है, इसका थोड़ा सा हिंट मैं आपको देना चाहता हूँ। इस पेपर का नाम होता है general awareness and general studies. देखो, ऐसे तो लोग कहते हैं कि जो आरपीएससी है उन्होंने अन्याय भी किया है, एक देखता है तो मेरे, मेरी सोच भी यही है, क्योंकि इतने सारे सब्जेक्ट आरएएस के बाद में जो है सबसे बड़ा सिलेबस अगर किसका माना जाता है तो आपके आरपीएससी का जो school_lecturer का जो सिलेबस है वो है, क्योंकि इसमें क्या छोटी-छोटी सब्जेक्ट्स बहुत डाल दी है। इसमें आपको रीजनिंग भी पढ़ना है, इसमें आपको मैथ भी पढ़नी होती है, इसमें आपको शिक्षा मनोविज्ञान भी पढ़नी होती है, इसमें आपको स्कूल मैनेजमेंट भी पढ़नी होती है, राजस्थान की ज्योग्राफी इसमें पढ़नी होती है, राजस्थान की कला संस्कृति इसमें पढ़नी होती है, पॉलिटी इसमें आपको पढ़नी होती है, उसके साथ साथ जो आपके जो है वो इंडियन हिस्ट्री आपको पढ़नी पड़ती है, आपके इकोनॉमिक्स आपको थोड़ी बहुत यहाँ से पढ़नी पड़ती है। तो ये सब चीज़ें आपको थोड़ी बहुत थोड़ी थोड़ी से पढ़नी पड़ती है, ठीक है। तो अपना पहला जो पॉइंट आता है, पहली जो यूनिट है इसमें वो दे रखा है आपको राजस्थान की और इंडियन की हिस्ट्री पढ़नी है, इंडिया की और राजस्थान की हिस्ट्री पढ़नी है। अब देखो कौन-कौन सी चीज़ें इसमें हिस्ट्री में पढ़नी है आपको। इसमें आपको developmental of literature, development of literature, तो डेवलपमेंट किसका, लिटरेचर का या साहित्य का जो है विकास, और उसके साथ साथ आपको आर्ट और आपके आर्किटेक्चर पढ़ना है, किसका किसका, गुप्त और मुगल का। तो सीधी सी एक और एक चीज आपको यहाँ बता दूं कि अगर ये आपको पढ़ना ना, कहीं कोचिंग मत जाओ, मैं बोल रहा हूँ, ये अगर आपको पढ़ना है तो इसके लिए एक बुक आती है, बुक में आपको गुप्त और मुगल, कोई भी आपके भाई बंधु जो आपके इंडियन हिस्ट्री का जो है वो पढ़ता हो, या फिर आप ये डायरेक्ट यूट्यूब से भी इसकी कक्षा लेके इसके जो है हाथ से हस्तलिखित नोट्स बना लो।
हस्त लिखित नोट्स बना लो जिससे आपको याद रहे, कहीं कोचिंग जाने की जरूरत नहीं, ठीक है। दूसरी बात, आपको फ्रीडम स्ट्रगल ऑफ 1857 ये पढ़ना है, यानी आपको जो है क्रांति का संघर्ष पढ़ना है। अब देखो, जो आपको ये चीज पढ़नी है और इसके अलावा जितने भी आपके नेशनल मूवमेंट और जो आपके लीडर्स है वो अगर पढ़ना, जैसे वीर सावरकर हो गया, बंकिम चंद्र, चंद्र लाल बाल पाल हो गया, आपके चंद्रशेखर आजाद हो गया, भगत सिंह हो गया, सुखदेव हो गया, रास बिहारी बोस हो गया, सुभाष चंद्र बोस हो गया, सोशल एंड रिलीजियस रेनिन, रेनिन्स, राजा राम मोहन राय, दयानंद सरस्वती और विवेकानंद, और ये जितने भी इनके आपके संबंधित जो राष्ट्रीय मूवमेंट है, इनकी गतिविधियां हैं, इनमें आपको पढ़ने के लिए कुछ भी नहीं करना है। गूगल का क्रोम जो है, गूगल का क्रोम खोलना है, ठीक है। गूगल का क्रोम खोलो, गूगल के क्रोम में प्रत्येक का नाम लिखो, जो ट्रस्टेड साइट है हर एक, और हमारे जो PRABODH CLASSES का जो आपके लिंक है वो हम लोग दे देंगे उसमें, और उसमें हम लोग जल्द ही इनके बारे में शॉर्ट एंड स्वीट नोट्स, ज़्यादा कुछ नहीं, और इनकी जो है 1857 या फिर उससे पहले की या फिर जितने भी राजनीतिक मूवमेंट है, जो गतिविधियां हैं, नेशनल मूवमेंट है, वो सब हम लोग उसमें डालेंगे बाकायदा टॉपिक वाइज, लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा, है ना। इसके लिए भी कोई आपको जाने की जरूरत नहीं। उसके बाद आपको national movement with special reference to Mahatma Gandhi, तो महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू और उसके साथ वल्लभ भाई पटेल, मौलाना आज़ाद और बी आर अंबेडकर, ये चीज़ें इनके जो नेशनल मूवमेंट है वो आपको इसके स्पेशल रेफरेंस के साथ इनको पढ़ना है, ठीक है। ये चीज़ पढ़ ली। अब ये चीज़ भी आपको कहाँ गूगल पे मिल जाएगी, या फिर एक और चीज़ बता दूं, बहुत सारे यूट्यूब चैनल हैं जो पूरी पूरी चीज़ें इसमें बताते हैं। जैसे हम लोग भी है ना, अभी हम लोगों ने भी ऐसे ही कर रखा है, क्योंकि हम व्यूज़ के पीछे नहीं भागते, व्यूज़ बहुत कम आते हैं मैं मानता हूँ, लेकिन एक चीज़ मैंने देखी है कि इससे जो बच्चा पढ़ता है ना उसको पूरा पूरा मैटर हमारे जो है यूट्यूब चैनल से मिल जाता है। उससे क्या है कि कम से कम जितने पढ़ने वाले बच्चे हैं, देखो आप लोग हो सकते हो कि बहुत सारे अमीर पार्टियों के बच्चे हो तो उनको ज़रूरत, हालांकि मुझे पता है नहीं पड़ती है क्योंकि वो कोचिंग्स में नोट्स ले लेते हैं बहुत सारे, लेकिन जिसको वास्तव में ज़रूरत होती है वो बहुत आसानी से इनको, और इससे क्या है कि बहुत कम टाइम में आप लोग कर सकते हो। जैसे आप अगर ये लिटरेचर का डेवलपमेंट, आपके आर्ट एंड आर्ट के टेक्चर जो है ये चीज़ें पढ़नी है तो ये आप दो या तीन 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 चार चार दिन में एक बुक से आप लोग फटाफट से इसको पढ़ सकते हो और हाथ से लिख के नोट्स बना सकते हो, तो बहुत ही आसानी से ये चीज़ हो सक-, हो सकती है, ठीक है। फिर उसके बाद में ये बोल रहा है कि ancient culture civilisation of Rajasthan, Kalibangan पढ़नी है, आहर पढ़नी है, गणेश्वर और बैराट, चारों ही आपने 3rdgrade में भी पढ़ी है, सेकंड ग्रेड में भी चारों दे रखी है। इसमें आपको बिल्कुल भी हिचकिचाने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल सिंपल चीज़ है, आसानी से इस चीज़ को पढ़ सकते हो। कालीबंगा में क्या मिला था, आहड़ में क्या मिला था, उत्खनन किसने किया था, गणेश्वर सब, सभ्यता की खोज किसने की थी, ये चीज़ें ही मुख्यतः पूछी जाती है। लेकिन मेनली यहाँ से पूछे जाते हैं ना वो चीज़, आप लोग इनको जो है सारणी बना के लिखो। सारणी बना के कैसे लिखो, एक सारणी बना लो, ऊपर लिख लो कालीबंगा, आहर, गणेश्वर और बैराठ। अब ठीक है, जो जो कालीबंगा में मिले वो कालीबंगा की सारणी में, आहर में मिले जो आहर की सारणी में, जो गणेश्वर में मिले गणेश्वर की सारणी में, और बैराठ में जो जो चीजें मिली वो सब बैराठ में लिख लो। बस ये चीज याद रख लो, उसके अलावा कोई प्रश्न पूछा ही नहीं जाता है। दूसरा, यहाँ से एक प्रश्न और पूछा जाता है। प्रश्न क्या पूछा जाता है कि यहाँ आपको इनमें से कौन सा जो है नाम वो किस सभ्यता से संबंधित है। तो चार ही सभ्यता है, तो चार ही सभ्यताओं में कोई मुश्किल से पांच पांच नाम है, पांच पांच नाम लिख लो कि कौन सा नाम कहाँ पे जुड़ा हुआ है, बस ठीक है। उसके बाद अब आपके जो है आठ से एटीन, एट से एटीन सेंचुरी की बात आ जाती है, जिसमें आपके गुजर प्रतिहार पढ़ने हैं, चौहान, आप लोगों ने बहुत धाप धाप के इनको चौहानों को पढ़ा होगा, गुजर प्रतिहारों को पढ़ा होगा, आपको दिल्ली सल्तनत और आपके जो है आपके मेवाड़, रणथंभौर, जालोर, इनके संबंध भी आपने पढ़े होंगे। इसके अलावा राजस्थान और मुगल्स, जिसमें राणा सांगा, महाराणा प्रताप, मान सिंह है ना, और चंद्रसेन, राय सिंह, और ये आपको आपने देखा होगा कि ये जो चीज़ है ना, ये सामान्यतः सेकंड ग्रेड के सिलेबस से एज it is उठा के डाली हुई है। अगर आप लोग सेकंड ग्रेड की तैयारी कर रहे हो ना, तो भी आप आसानी से ये जो राजा महाराजा है इनको आराम से पढ़ सकते हो। उसके बाद अगला ये बोल रहा है कि history of freedom struggle in Rajasthan, और इसमें आपके अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पढ़ लो, आपको जो जनजाति जनजागृति आंदोलन है वो पढ़ लो, प्रजामंडल आंदोलन पढ़ लो। उसके बाद आपके, आपकी जो जितने भी जनजातीय वो आदिवासी के जो मूवमेंट है वो आपको पढ़ने हैं, ठीक है। और उसके बाद integration of Rajasthan, society of religion, लोक देवता पढ़ने हैं। देखो लोक देवता पढ़ना है, लोक देवियां पढ़नी है, लेकिन ज्यादा प्रायोरिटी किसको रखनी है, लोक देवता को, ठीक है, जो आप लोगों ने कूट कूट के पढ़ रखे। देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, संत ऑफ राजस्थान, यहाँ पे संत एवं संप्रदाय नहीं है, तो गलती से भी ये मत कर लेना कि संप्रदाय भी तुम पढ़ लो। तो यहाँ सिर्फ और सिर्फ क्या पढ़ना है, संत पढ़ना है, ठीक है। आर्किटेक्चर जिसको हम लोग स्थापत्य कला बोलते हैं, जिसमें आपके सिर्फ और सिर्फ टेम्पल, फोर्ट और आपके जितने भी जो है पैलेस, जो आपके महल है, उसके अलावा आपको क्या है, पेंटिंग्स। पेंटिंग्स में आपकी जितनी भी पेंटिंग्स स्कूल है, फेयर्स है और फेस्टिवल है, ये चीजें पढ़नी है। उसके अलावा कस्टम ड्रेसेस और आपके कॉस्ट्यूम जो आपकी वेशभूषा है, ड्रेसेस है, ठीक है। उसके अलावा आपको ओरानमेंट, ओरानमेंट, फोक म्यूजिक, उसके अलावा डांस, लैंग्वेज और लिटरेचर। और इसके अलावा एक और चीज़ आपको पढ़नी है, उसमें आपको भाषा और साहित्य पढ़नी है। और भाषा और साहित्य के अलावा एक और चीज़ बचती है, मुझे याद नहीं आ रहा है अभी, मैं थोड़ी देर में बताता हूँ। एक चीज़ और आपको पढ़नी है, हस्तकला। हस्तकला आपको पढ़नी है क्योंकि वो आपके लघु उद्योग में आ जाता है, ठीक है। फिर उसके बाद दूसरा जो आ जाता है वो है मेंटल एबिलिटी। मेंटल एबिलिटी के बारे में आप मेरे से ज़्यादा जानते होंगे मुझे लगता है, लेकिन मेंटल एबिलिटी में जो ये चीज़ें हैं, कोडिंग डिकोडिंग हुआ, ब्लड रिलेशन हुआ, ये सब आप लोग एसएससी के छोटे मोटे एग्जामों में ये चीज़ें आप तो पढ़ते हुए आएंगे। तो इन चीज़ों को पढ़ने में आप पर्टिकुलर अगर रोज को एक टॉपिक भी लो तो मुश्किल से 20 से 25 दिन में, 20 दिन में जो है वो आप इसको कंप्लीट कर लो आराम से, ठीक है। और आज उसकी जो है आ, वो कर आप बार बार वो करते रहो, ठीक है। उसके बाद स्टेटिक्स आ गया, जो सेकेंडरी लेवल को आपको पढ़ना है। हम स्टेटिक्स में आपको कलेक्शन ऑफ डाटा हो गया, प्रेजेंटेशन ऑफ डाटा हो गया, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ डाटा हो गया, है ना, measure of centre, tendency, mean हो गया, मोड हो गया, मीडियन, यानी कि वही आपके बहुलक, माध्य और माध्यिका, ये चीज़ें हैं। आपको जितने भी प्रकार के डाटा है उनकी जो है स्टोरेज, जो किस प्रकार से डाटा को आप लोग जो है कलेक्शन करते हो, किस प्रकार से उसका पाई चार्ट बनाते हो, ग्राफ बनाते हो, ये सब चीज़ें आपको पढ़नी होती है। उसके बाद मैथमेटिक्स है जो कि सेकेंडरी लेवल की है, टेंथ तक की। अब इसमें आपको नेचुरल या प्राकृतिक नंबर जो है, नेचुरल नंबर, आपको एरेशन नंबर, आपको जो है एरेशनल नंबर जो है, रियल नंबर, आपको जितने भी ये चीज़ें दी हुई है ये सब आपको पढ़नी है, ठीक है। और मैथ के बारे में आप लोग भी कहीं ज़्यादा चीज़ें जानते होंगे, मैंने ये सब चीज़ आपको बताने के लिए क्योंकि इसको आप लोग अगर टॉपिक वाइज करते हो तो 25 से 30 दिन में आप आराम से कर सकते हो। उसके बाद मेंसुरेशन यहाँ पे दिया हुआ है जिसमें आपको टू डी और थ्री डी शेप्स आपको पढ़नी होती है, ठीक है। उसके बाद आपकी आ जाती है लैंग्वेज। लैंग्वेज में आपको हिंदी, सबसे पहले हिंदी आपको पढ़ना है, सामान्य हिंदी। इसमें देखो मुख्यतः यहाँ पे पांच छह टॉपिक दिए हुए हैं। संधि दिया हुआ है, संधि विच्छेद दिया हुआ है। संधि और संधि विच्छेद आप लोगों ने पढ़ा होगा और पढ़ सकते हो। उपसर्ग पढ़ना है, प्रत्यय पढ़ना है, ठीक है। अनेकार्थक शब्द, विलोम शब्द, सम श्रुत, भिन्नार्थक शब्द, कुछ कुछ रोज को क्या है दस दस बीस बीस विलोम वगैरह ये चीजें पढ़ते रहा, रहा करो। इससे क्या है कि जो थोड़ा सा आपके जो है विलोम वगैरह ये याद रह जाएंगे। बाकी ऐसा कोई फिक्स नहीं है कि इन्हीं विलोम में से कोई पूछा जाएगा, तो ऐसा तो है नहीं। बस आपको ये चीजें पढ़नी है। एक तो संधि के जितने नियम हैं, उसके अलावा जैसे प्रत्यय वगैरह, प्रत्यय कितने कौन कौन से प्रत्यय होते हैं और उपसर्ग होते हैं, ये चीज़ आपको पढ़नी है। और ये अनेकार्थक शब्द, विलोम शब्द और समश्रुत भिन्नार्थक शब्द है ना, ये चीज़ें बोले तो आप छोड़ भी देना, क्योंकि इसमें आप आराम से बीस बीस रोज के अगर विलोम पढ़ोगे ना तो हो जाएगा काम, ठीक है। शब्द शुद्धि और वाक्य शुद्धि, इसके नियम जो होते हैं वो आपको पता होना चाहिए। और अंग्रेजी के जो परिभाषिक और ये कई बार पूछे जाते हैं, ठीक है, हिंदी शब्द और प्रशासनिक शब्द जितने भी है वो आपको पढ़ने हैं। इंग्लिश में आपको टेंस पढ़ने हैं, वॉइस पढ़ने हैं, नरेशन पढ़ने हैं, आर्टिकल्स डिटर्मिनेंट्स पढ़ने हैं, यूज ऑफ प्रीपोजिशन पढ़ने हैं, correction of sentence including subject verb arrangement, degree of adjective connectives, ठीक है, ये चीज़ें पढ़नी है। उसके बाद में आपको टेक्निकल टर्म्स जो हिंदी वर्जन है, ठीक है, और आपको जो है विलोम और पर्यायवाची, ये चीज़ें पढ़नी है। उसके बाद formation new word by prefix और सफिक्स, ठीक है, और वर्ड ऑफ्टन कंफ्यूज, ठीक है। अब आपको बच्चे क्या करंट अफेयर्स, और करंट अफेयर्स में भी इन्होंने देखो करंट अफेयर्स के पैरामीटर दे रखे हैं। वो एक और चीज आपको ये ध्यान रखना है कि करंट अफेयर्स में आपको क्या पढ़ना है, कौन-कौन सी चीजें आपको पढ़नी है करंट अफेयर में। करंट अफेयर इसका मतलब ये नहीं कि कुछ भी करंट अफेयर्स में पढ़ लो, आपको इनमें जितने ये चीजें दे रखी है ना, ये जितनी चीजें दे रखी ना, सिर्फ ये ही पढ़ना है, जिसमें आपकी वुमन एम्पावरमेंट की जितनी भी स्कीम्स जो इंडिया सरकार की है, राजस्थान सरकार की आपके लिए जो फायदे की चीज़ें हैं, आपके कौन-कौन से स्किल डेवलपमेंटल जो है डेवलपमेंट प्रोग्राम चल रहे हैं, आपके यहाँ पे जितने रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज चल रही है उसके लिए हेल्थ और हाइजीन की क्या स्कीम्स राजस्थान गवर्नमेंट लेके आ रही है, ये चीज़ें आपको पढ़नी है। इसके अलावा पेंडेमिक एंड इट्स इसका मैनेजमेंट किस प्रकार से किया गया, कोविड अभी आया था आपको पता है, ठीक है। उसके अलावा कौन-कौन से स्पेस प्रोग्राम चल रहे हैं, है ना, ये चीज़ें भी आपको पढ़नी है। भाई कौन सा उपग्रह कब भेजा गया, ये चीज़ें आपको थोड़ी सी पढ़नी है। एटॉमिक एनर्जी प्रोग्राम्स कौन-कौन से चल रहे हैं इंडिया में, उसके अलावा इंडिया और उसकी वर्ल्ड इवेंट्स इंपॉर्टेंस, ठीक है, ये पढ़नी है। Person and place of national and current issue, कौन-कौन से आपके नेशनल और करंट इश्यूज है उनपे, और आपकी साइंस और टेक्नोलॉजी में इंडिया क्या कर रहा है, उसकी कौन-कौन से इवेंट यहाँ पे हो रहे हैं। उसके अलावा नेशनल और इंटरनेशनल अवार्ड एंड प्राइज कौन-कौन से आपको जो है किस क्षेत्र में, जैसे अर्जुन पुरस्कार हो गया वो कौन से क्षेत्र में मिलता है, अलग-अलग जो हॉकी के लिए कौन सा पुरस्कार है, आपके खेल जगत के लिए पुरस्कार होते हैं, उसके अलावा आपके फिल्मी जगत के लिए पुरस्कार होते हैं, वो सब पुरस्कार के आपको ध्यान रखना है। फिर कोई अगर बुक्स आई हुई हो लेटेस्ट बुक उसी टाइम की जो आपके यहीं का ऑथर हो, यहीं की लिखी हुई हो। स्पोर्ट्स और गेम्स के बारे में भी कि कौन सा गेम कब हो रहा है, कौन से गेम में कौन से कितने मेडल किसने जीते, ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। फिर आपको जनरल साइंस की बात आ जाती है। जनरल साइंस में ज़्यादा कुछ नहीं है, आपको एटोमिन, एटॉम्स और मॉलिक्यूल्स, ठीक है, chemical reaction and equation, carbon and its compound, ये चीज़ें तो देखो आप लोगों ने बहुत पढ़ी होगी, लेकिन इनमें से मैं बता रहा हूँ ना, ये जो आप केमिस्ट्री पढ़ रहे हो, केमिस्ट्री को इतना डीपली आप नहीं भी पढ़ो चलेगा। यहाँ से एक प्रश्न आपको हमेशा देखने को मिलता है, और प्रश्न भी क्या है, क्या तो कार्बन का मिल जाएगा क्या एटम्स का मिल जाएगा, बस ये दो। और उसके अलावा आपको फोर्स और लॉ ऑफ मोशन, मतलब कि जो गति के नियम है, बल और गति के नियम, उसके अलावा वर्क एंड एनर्जी है, टिश्यू है, यहाँ से प्रश्न पूछा जाएगा, कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन है, यहाँ से प्रश्न पूछा जाएगा, इवोल्यूशन से प्रश्न पूछ सकते हैं, पहले पूछा हुआ नहीं है। उसके अलावा आपके natural resources, protection of environment, और यहाँ से हमेशा प्रश्न पूछा जाता है। और इस बार क्योंकि इन्वायरमेंट के प्रति इंडियन गवर्नमेंट या फिर राजस्थान गवर्नमेंट थोड़ी सी थोड़ी सी ज़्यादा झुकाव ज़्यादा रहता है। बायोडाइवर्सिटी और सस्टेन, सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ये चीज़ें आपको पढ़नी है। उसके बाद इंडियन पॉलिटी पढ़नी है। देखो इंडियन की पॉलिटी भी है इसमें, आपको जो है कॉन्स्टिट्यूशन के साइलेंट फीचर यहाँ पे पढ़ने हैं, इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन के संविधान के साइलेंट फीचर्स पढ़ने हैं। Indian executive, legislative and judiciary है ना, organisation theory and practical practice election in India, the president of India, यानी राष्ट्रपति के बारे में थोड़ी सी चीज़ें पता होनी चाहिए, कौन सी धाराएँ हैं, कौन सी उनकी शक्तियाँ हैं, किस प्रकार की, कौन से अनुच्छेद में किस प्रकार की चीज़ें हैं, प्राइम प्राइम मिनिस्टर और उसके पावर्स यहाँ पे है, पार्लियामेंट में स्पीकर और उसके फंक्शन, उसके कार्य क्या होते हैं स्पीकर के, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट के बारे में पढ़ना है, है ना। और आपको जो है कमीशन और जितने भी बोर्ड है नेशनल लेवल के, ध्यान रखना, आप आरपीएससी पढ़ने बैठ जाओगे, आरपीएससी नहीं पढ़नी है, ठीक है, नेशनल लेवल के जो है जितने भी, वो आपको क्या पढ़ने हैं, कमीशन पढ़ने हैं, ठीक है। ज्योग्राफी ऑफ राजस्थान, इसमें लोको, लोकेशन, एक्सटेंट, शेप, साइज, ये सब आप लोग जानते हो, ठीक है, ये सब चीज़ें आपको ज्योग्राफी में पढ़नी है। उसके बाद यहाँ एक और इम्पोर्टेंट आ जाता है एजुकेशन मैनेजमेंट। अब देखो एजुकेशन मैनेजमेंट आपको क्यों पढ़ाया जाता है, क्योंकि आप अगर ग्रेजुएशन, आप जो है ग्रेड फर्स्ट के अगर टीचर बनते हो तो आगे जाके आप ही देश का भविष्य बनने वाले हो। भविष्य इसलिए क्योंकि आपको पता है आप में से कोई प्रधानाचार्य बनेगा, आप में से कोई ब्लॉक में कोई अधिकारी बनेगा, या फिर शिक्षा अधिकारी जो है वो भी आप में से कोई बनेगा, तो उनको इन चीज़ों की नॉलेज होनी चाहिए। इसीलिए आपको यहाँ पे क्या बोल रहा है कि आपको एक तो स्कूल मैनेजमेंट में, स्कूल मैनेजमेंट पढ़ना है, एजुकेशन सिनेरियो इन राजस्थान, किस प्रकार का सिनेरियो है राजस्थान में, right of child to free and compulsory education act 2009। और इस बार मुझे लगता है कि जो आपकी नई शिक्षा विधि है 2020, वो भी यहाँ पे नई डालनी पड़ेगी, है ना, पढ़ना पड़ेगा आपको। एजुकेशन मैनेजमेंट में आपको concept, function, principle, total quality, management in education, education provision, inspiration, inspection और इंस्टीट्यूट, इंस्टीट्यूशनल प्लानिंग और आपको leadership style in educational management, ये चीज़ें आपको पढ़नी है। उसके बाद राजस्थान के सिनेरियो में, राजस्थान की चीज़ों में आपको ये पढ़ना है, जो आपके एस सी आर टी है, बी एस सी आर है, I S C है, डी डाइट है, आपके राजस्थान स्टेट ओपन स्कूल है, Rajasthan state text book board है, ये चीज़ें आपको पढ़नी है। State initiative for quality education, Diksha rise smile, ये चीज़ें देखो ये 2022 में चली थी ये चीज़ें, और इनमें से अब बहुत सारी चीज़ें आपको जो है नहीं भी पढ़नी है, तो एक बार के लिए ये दीक्षा, दीक्षा राइज स्माइल, शिक्षा, शिक्षा दर्शन, ये सब नई नई जो है स्कीम्स आई थी गवर्नमेंट की, वो आपको पढ़े नहीं पढ़े वो आपकी मर्जी है, ठीक है। उसके बाद ये चीज़ें आपको पढ़नी है। अब इसमें कुछ चीज़ें दी हुई है, जो क्वेश्चन पेपर है वो डेढ़ सौ मार्क्स का होगा ये बोल रहा है, और ये बोल रहा है कि डेढ़ घंटे आपको मिलेंगे, पिचहत्तर क्वेश्चन यहाँ पे रहेंगे। देखो डेढ़ सौ मार्क्स का बता रहा है, यानी कि डेढ़ सौ नंबर का ये प्रश्न, पिचहत्तर क्वेश्चन, यानी कि प्रत्येक दो नंबर के क्वेश्चन होंगे, और यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग भी होती है, ठीक है। ये सब चीज़ें आपको पता ही होगा, ठीक है ना। तो भाई ये सब चीज़ें आपको पढ़नी है, मैंने सब कुछ बता दिया है आपको। तो मिलते हैं किसी और अन्य वीडियो के साथ। बाकी अपनी जो है वो कक्षा देखना ना भूले सेकंड पेपर की, मैडम की भी कक्षाएँ रेगुलर आती है, यूजीसी नेट की हो, आपके से ग्रेड फर्स्ट की हो, ग्रेड सेकंड से संबंधित हो, वो सब आती रहती है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और अन्य दिन, तब तक के लिए राम राम सा, शुभ दिन।